नमस्कार आजकल बॉलिवुड का हर शक्स कुछ ना कुछ करता रहता है ऐसे ही बॉलिवुड की चोप्रा फामिली की परेनिती ने रंगवाय बाल तो वही ईशान खटर स्क्रिप्ट पढ़ते हुए दिखे परेसान मुंबई में कई जगह स्पॉट हुए बॉलिवुड सितारे किसी ने रंगवाय बाल तो कोई पढ़ रहा था अपनी अगली फिल्म की स्क्रिप्ट मुंबई में एक कैफे में मीटिंग करने पहुची भूमी पैडने कर अपनी अगली फिल्म की तलाश में शेकर कपूर के साथ मीटिंग करने पहुची थी भूमी मुंबई के एक कैफे में अकेले बैटकर अपनी अगली फिल्म की स्क्रिप्ट पड़ते नजर आए ईशान खटर बेहत कूल अंदाज में हुए स्पॉट वही रोज की तरहें आज भी जीम जाते स्पॉट हुई करीना का पुर अपनी फिटनेस का करीना रखती है खासा ध्यान बूड़ा हेडी में 20 जवान दिखने की हुड हमेशा से कायम है वही दो बच्चे की माता रानी मलाइका अरोडा भी कोई कसर नहीं छोड़ती वो भी जम जाती हुई दिखी इस उम्र में भी फिटनेस के मामले में अपने से कम उम्र की हसीनाओं को अच्छा खासा टकर देती आ रही है आज काल की बग्गु जगनू परेनिती चोप्रा मुंबाई में अपने बाल ही रंगवाली वैसे उसके बाल सायद कुछ ज्यादा ही सफेद हो रहा था इसलिए रंगवाने पड़े बेचारी को परेनिती जो प्रियांका चोप्रा की लाडली बहन है हाल ही में मालरीर से चुटिया मना कर भारत वापस लोटी है पैसे इतना कमाली है कि हर दिन वेकेशन पर जाती है वहीं कभी कभार नजर आने वाले अरज़न रामपाल भी इस वक्त फिल्म की प्रमोशन में बिजी है बीते रोज अपनी फिल्म पाल्टन का प्रमोशन खतम कर पाली कैफे में डिन करते दिखा अरजन रामपाल। ऐसे ही देश दुनिया की ताजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इस चानल को फ्री में सब्सक्राइब तरें। यदि आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को जरूर लाइक तरें। और हमारे वीडियोस डेल इमोशन पर भी देख सकते हैं। धन्यवाद।